हेलो एव्रीवन कैच यो आप जब लोग आशा करती हूं कि आप लोग अच्छे होंगे तो सवागत आप सब लोग का में तो जो भी सामान सेटा सब नीचे आ जाता है कभी कभी एमें जरूरत पढ़ती है फिर मुपर मतलब रखने का मैं याद भूल जाता है तो मैं मैंने सोचा कि उसको पहले रख देती हूं क्योंकि एश्ट्रा सामान अगर किचिन में आ जाता है तो किचिन बहुत भरी भरी लेकिन खाली किचिन और सापसुत्री किचिन जादा पसंद है मुझे तो जो भी चीज थी वह भगोनी भगोनी बड़ी वाली तो सारी चीज में उपर रख दिया जब जरूरत पड़ी थी तब मैंने उसको निकाला था और अभी हो रहा है सामका टाइम बज रहे होंगे साथ मैं किचिन को भी क्लीनिंग कर रही थी तो यह देख लिए जितनी भी बोतल है मैं भरके रख देती हूं यहाँ पर ही और क्या होता है कि हम लोग फ्रीज में से बोतल से पानी पीते हैं तो हम लोग साधा भी पीते हैं बिना फ्रीज का तो अभी हम बोतल का ही पीते हैं तो यह देख लीजे बोतल सारी भर के रख दिये और आज बने है दाल चावल और मेरे बहन ने बनाए है और उसके बाद मैं किचिन क्लीन करने के बाद आगी हूँ अंदर की रूम में तो मैंने सोचा कि यहां के कपड़े बहुत जादा एकटे हो गए थे क्योंकि मुझे काम क चकर में वीडियो भी नहीं डाल पा रही थी दूसरे के वीडियो पर भी नहीं जा रही थी क्या हुआ कि मेरे मसीन का काम आ गया थे तो उसके और वो अर्जेंट था तो उन्होंने पहला जितनी चल्दी कर सकते अच्छा है तो मैं किसी भी काम पे जादा ध्यान नहीं दे पा रही थी इसलिए यह सारी चीज़ें इखटी हो गई इतनी सारे कपड़े तो मैंने का आज मैं फ्री हूँ तो इसको सबसे पहले यहां के कपड़ों को गरी करके रख देती हूं और अलमारी को तो मैंने क्लीनिक कर रही ही लिया है तो देखते हैं आप लोगों ने सजेस लिखे नास्ते में वहां बहुत दिन से नहीं बनाया था इसलिए तो चाय बनने के लिई रख़िये और हमने लिए आलू प्याज घरी मिर्ची और क्या मों पोहे में अलू बहुत जादा अच्छा लघता है तो चलिए मैं अपना सामान कट कर था आपर तब तक मैं ले ले खुए म आज मेरे वी उस नहीं आ रहे है मुझे पता लेकिन पही तहु आ हाएंगे तो आफ लोग ए नहीं हमेरे साथ तोड़ा बहुत चलूगे और आसा ये करती कि अगर आप लोग हमसे पहले भड़े तो हमको भी थोड़ा सा सपोर्ट करती ना बस इतनी ही आप लोगों से मुझे उमीद है रिक्वेस्ट है तो चले ले देती हूं और भी चार लोग पचे उनका नाम फटाफट से तो नेस्ट नाम है हैपी लर्निंग तो उनको भी चाहिए सपोर्ट करियेगा और फिर से अब यह तीन नाम और बाकी है तो वह भी में ले देती हूं तो नेस्ट नाम है जो कि मैं बहुत बार ले चुकी हैं फिर भी मैं ले रही हूं तो नेस्ट नाम है हैपीनेस उत्राखन ब्लोकर तो आप लोग चाहिए गा फटा-फट स ले देती हूँ लाश नाम है अलका मितलेश चौधरी तो आप लोग जाईए उनको भी सपोर्ट करिएगा बस यही है और फ्रेंड पता है एक बात मैं आप लोग कोई साथ शेयर करना चाहती हूँ क्योंकि मैंने देखा है जो काओं में बहुएं होती है उनको अपने घर की छ कोई भी आजाए तो खूंगट करके रहा हूँ इतना मतलब अजीब सा लगता था कि देखो एक तो हम लोग कहीं दूसरे जागा जाते हैं तो दूसरे जागा नए नए लोग मिलते तो हर इतने जल्दी तो किसी से गुल मिल नहीं सकते ना और दूसरा फिर हम अपने घर छो यह वो अपनी जहत पे नहीं आती कभी भी कपड़े सुकाने के लिए भी उन्होंने अपने जहत भी नहीं देखी कैसी क्या है क्योंकि यह क्या होता है तो यह देख लीचे यह मेरी बहन ने ओनलाइन साड़ियां मंगाई ती तो मैंने सुसरे आप लोग के साँ शेयर कर दे तो आपको देखाती हूं और इस में से एक साड़ी मैंने किसी की देखी भी थी किस के पास थी तो आप लोग अगर देखो वीडियो आप तो जरूर मुझे बताना किस ने करी थी किसी के ब्लॉग में ही देखी थी कल के ब्लॉग में मैंने तो जरूर बताना किस ने खरी ती तो ओन्लाइन माघ थि वह भी मीसो से मैंने कोई चीष ममघ आई है मुझे नहीं पसंद मेरे हसमें मीसो से मेरे हसमें ने एक जूते शूते ORDER किये थे लेकिन शूते आये नहीं तो यह डेट दी ती उसमें उसमें से वह डेट भी निकल गगि और उसके बाद caught चार पास दिन और भी अश्ट्रा हो गया फिर अम लोगों ने ऐसे ही दुकान से ही खरीद लिया मुझे नहीं पसंद है क्या होता है कि फोटो में पता नहीं चलता ना कौन सा कपड़ा यह देख लो साड़ी का कपड़ा ज्यादा खास अच्छा नहीं है जब तक कपड़ जब कैसा है क्या है और दूसरी बात जब हम रेडी मेट लेने के लिए जाते है ना मार्केट में तो वहां पर मुझे अच्छा लगता है यहां पर एक मार्केट बढ़ती है वहां पर बहुत अच्छी साड़िया मिलती है बहुत सथी मिलती है तो देखते हैं का जाएंगे घर ज जाओंगी और तब आप लोग के साथ शेयर करोंगी उसकी यह चार सो पान पान सो की साड़ी है दोनों और वो भी देखना आप लोग तो कौन सी आप लोग को अच्छी लगेगी मुझे बताना जरूर और सोच रही हूं कि अभी क्या करूं सारा काम तो हो चुका निबट चु आप लोग करती है ना इस रूम में तो कैसी आवा जा रही है गूंजी हुई आवा अच्छी तो जैसे हम पोत देते हैं किसी रूम खाली हो जाती है तो ऐसी आवा जा रही है यह दूसरी वाली साड़ी है देख लिचे इसका भी कपड़ा बॉर्डर तो ठीक लग रहा था पर कपड़ा हमको अच्छा नहीं लगा बिल्कुल यह तो उससे भी मैंगी थी वो अगर 400 की तो इत्ती तो यह 500 मुझे भाव नहीं पता सईसे लेकर यह देख लिचे इसका बॉर्डर तो अच्छे लग रहा है लेकिन कपड़ा बिल्कुल भी मुझे पसंद नहीं आया तो जाने के उनको इजाज़त नहीं होते सुरूब आत्मसाथ ही वो क्या आपकी आती तो आप मार्केट नहीं जा सकते यह गाओं की नियम और रूल है आप छत्पे भी नहीं जा सकते जादा अगर चत्पे जाना भी पड़े किसी कारण तो आपको एक हाथ का खुंगट करके ज लाओं तो आप लोगों के सांद श्यार खरो कि वहाँ कारें सायर कैसा और वहाँ पर कैसे रहते हैं कितना बड़ा रहती present si किसके सामने नहीं करते यह सारी चीजे अगर आप लोग को देखना है तो बस एक ही काम करना पड़ेगा चैनल को सब्सक्राइब परना पड़ेगा तो पटा फटे कर लीजे और वेल आइकन को भी ओन कर ले ना जिससे जो भी बीडियो डालूंगी ना उसका पता आपको चल ज जाएगा ठीक है तो वो कपड़े थे वो पहले के थे और यह है आँ सूख गए थे तो मैंने का चलो इनको घरी करके रख देती हूं क्योंकि अभी मैं फिरी हूं कोई कामबाम है नहीं मेरे पास क्योंकि मसीन का काम तो अभी आनी रहा है क्योंकि दिवाली आ गई है तो बस चलो कपड़े घरी हो गए उनको लाती हूं और यह यहां पे डेली के कपड़े में यहां पे रखती हूं अलमारी में नहीं रखती हूं ठीक है तो यह देख लीजे है तो यहां पे जिसके कपड़ा जहां पे हैं उसी लाइन में डख देती हूं वरना कपड़े ढूडने मे बहुत ज़्यादा देखात होती हो यह बाला कुलर आप लोगों दिख रहा है ना यह मेरी और सेकेंड प्रेमेंट से आया था यूटुब से तो आज का कोड है 10 यानि की 10 तो आप लोग ज़रूर कमेंट करिए लेकिन आप गड़ित में यानि की मैथ में मत लिखना इंग्लिस में ही लिखना कोसस करना और उनका नाम मैं नेस्ट ब्लॉक में लूगी और हमेशा ऐसी तरीके से लेती रहूंगी ठीक है तो बस मैं चोटी कर लेती हूं क्योंकि घर में बाल जादा अच्छे नहीं लगती न कई में उड़ते हुए देखती हैं तो यह देख लीजे पैड़ा फट से चोटी को फिनिस कर लेती हूं और आज का ब्लॉग हमारा बस यही तक है नेस्ट ब्लॉग देखना कहां से स्टार्ट करोंगी मैं मुझे खुद भी नहीं पता तो आशा करती हूं कि आज का ब्लॉग आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो बस वही है लाइक कर देना मिलती हूं मैं आश्ट ब्लॉग के साथ तब तक ही लिए